पूजनी, संद समाज, सज्जनों और देवियों इस बैठक के संबन्ध में थोड़ी चर्चा करके मैं अध्यात्म की तरफ हाऊँगा और अनिक बार मैंने आप से दोहराया है इस बैठक में कि सन 1975 के आखीर में एक हजार रूपे ले करके मैं यहां संस्था कायम करने आया था और यहां संस्था कायम करने को देश था कि पत्रिका और पुष्टके यहां प्रकासित करने का केंद्र बने और सादूं का और भक्तों में विसेश जिग्यासूं का परशिक्चन हो और पूरा सादू समाज भक्त समाज को प्रेना मिले लेकिन उसमें मुख्ध देश था पत्रिका और पुष्टक प्रकाशन क्योंकि और काम तो कहीं भी कर सकते थे मठस्थापित, सादूं का परशिक्चन, भक्तों, कोप देश और कहीं भी कर सकते थे गाओं, जंगल, कहीं हो वहीं कर सकते थे लेकिन प्रकाशन का काम इलाबाद जैसी जगह में ही संभव था और इलाबाद हम लोगों के लिए और ज़्यादा उप्युक्त था इसलिए यहां किया गया, प्रेम्रकाश जी यहां पारक प्रकाश आरम किया सनएकाथ्तर से, पचासी तक वहां चलता रहा, उन्होंने पचासी तक तो घाटा उठाया और मेहनत किया, फिर यहां आया, तब से यहां चल रहा है, फिर वह घाटा बंद हो गया उसमें मुनाफ़ा होने लगा और मुनाफ़ा की चीज भी उसी में डाल दी जाती है साल में जो आती है और जो कुछ उसमें होता है वो उसी में डाल दी जाता है और पारग प्रकास अपने कदमों पर अभी चला पुस्तके भी अपने कदमों पर है नए नए लोग भी पुस्तक प्रकासन में सहयोग करते रहते हैं और वो अपने कदमों पर चल ला है यहां की संस्था का अस्थापन सनन्नाई 177 में किया गया प्रेम प्रकास जी इसकी निव है और निव ही नहीं है शिकर भी है वे आर्थिक सहयोग तो करते ही रहें मन से, अपनी विद्या से, कला से संस्था, संबंधी, समझ से उन्होंने इसका रूप गढ़ा है और इन साधूँ को परशिक्षित किया है और इन साधूँ की विशेष्ता देख करके वे गदगद हुय है इन लोगों का जो परिश्त्रम है साधूब्रमचारियों का अब आपसी संगठन है ये बड़ा महत्तु पूर्ण है ये लोग इतने परिश्त्रमी है अब आप देखते हैं हजारों लोगों का भोजन मैं बारा वजे प्रवचन बंद करता हूँ और वहाँ लोग पहुचते हैं और तीस मिनट में लोग भोजन कर लेते हैं मैं अपने कक्ष में ऐसे बैठ करके देखता हूँ कि तीस मिनट में हजारों लोग भोजन कर लिए तो ये समें लोग की निपुड़ता, परिस्रम, उशलता आपसी संगठन इसलिए है क्योंकि अभी किसी में स्वार्थ नहीं आया जो आप लोग दान दक्षना करते हैं इसा दो लोग हमारे साथ गूमते भी हैं कभी वह ऐसे भी भेजता हूँ आप लोग दान दक्षना देते हैं उसमें वह थोड़ा अपने पास रख करके सेवा में लगा देते हैं और किसी को अपना अहम और स्वार्थ की भावना नहीं पद इसमें दो चार हैं अध्यक्ष, कोशा, अध्यक्ष, मंत्री, उप, मंत्री, इत्यादि ये आउपचारिक हैं सभी सादो जैसे हैं, तैसे हैं और इनसे कहा दें, अभी एक मिनट में सब इस्थिपा दें और दुसरे कर दें किसी को कोई पकड़ नहीं है न पद चाहते हैं, न धन चाहते हैं, न सम्मान चाहते हैं ये निश्काम और निर्मान बुद्ध के कारण ये उन्नत चल लही है जहां बिलकुन निराधार यहां कोई खेती नहीं कोई ऐसे मकान नहीं जहां से किराय आ रहा है किराय पूठ रहा है और हमारे आसपास यहां ज्यादा भगत भी नहीं हम तो प्रकासन के लिए यहां बैट लहा है ये साधु ब्रह्मचारियों की जो एक निश्ठा है और संगठन है और स्रम है इससे आप लोग भी उत्साहित हो जाते हैं आप लोग भी सहयोग करते हैं आप लोग के सहयोग से ये चल लहा है तो इस प्रकार आप लोग का सहयोग और इन लोगों का संगठन और परि से रहाएंगे आप लोग करते रहेंगे सब ठीक रहेगा जब इन लोगों में गरवड़ी होगी तब सब गरवड़ी होगी मठों में गरवड़ी कब होती है जब वहां के साधों में गरवड़ी होती है साधों तो अपने मुख में हाथ से भोजन न डालें तो भगत लोग मु भक्त नामधारी हो, बात अलग है, लेकिन जो आम जनता भक्त है, वो संतों का सेवक होता है, मठो की गरबड़ी क्यों होती, वहां सादू स्वार्थी हो गए, कामना बद्ध हो गए, आचन गिर गया तो तो और खराब हो गया, आचन वैसा नहीं गिरा, तो भी कामना बद्ध हो गए, अंकारी हो गए, निठले हो गए, तो भक्त लोगों का मन उदास हो जाता है, इसलिए मैं इन सादू ब्रमचारियों से समय समय से कहता हूं, प्रवचन में बताता हूं, भीड में भी कह देता हूं, कि तुम लोगों में मैं ये एक बात चाहता हूं रहे, वो है, सामान ने आचरन और आपस का संगठन और प्रेम, ये दोनों बना रहा है, सभी सादू भक्त जीवन मुक्त तक पहुंचें, इसलिए इस मार्ग में आय जाता है, सब जीवन मुक्त हों, लेकिन कम से कम सादूता का जो सामान निस्वरूप है, वो जीवन में प्रतिष्टित रहा है, जैसे शुद्ध ब्रह्मचर्ज, नारी मात्र को मा समझ करके परहेज, घर्दवार से लगाओ मोह नहीं, लोभ नहीं, निश्काम बुद्धी, किसी चीज की कामना नहीं, और एक दूसरे को सहयोग देने की प्रविर्ति, प्रेम, ये बना रहा है, सामानी रूप में मैं उसको कहता हूँ थोड़े में, सादुता का जो निउन्तम स्वरूप है, वो इस्तिर रहना, और आपस में संगठन रहना, प्रेम रहना, कोई एक दूसरे को बुराई न करें, निंदा न करें, एक दूसरे को नीची दिखाने के चेश्टा न करें, आ आपस में प्रेम से रहें, और संयम से रहें, इतना मैं चाहता हूँ, और इतना ये करते रहेंगे, मुझे भी प्रसनता रहेगी, और आप लोग भी आते जाते रहेंगे, लाव लेते रहेंगे, सेवा करते रहेंगे, खुशी है, कि ये चीज बराबर यहां मिल रही है, मैं किसी में कुछ कहा सुनी हो गई है, ऐसा नहीं सुनता हूँ, प्रेम सिरा रहे हैं, कोई तक्रार नहीं, सब परिस्रम करते हैं, जिसको परवंदग जिस समय बना के छोड़ दिया जाता है, चाहे उसकी थोड़ी उम्र है, उसकी बात सब मानने के तयार, सब करने के तयार, और यह बात जहां जहां होगी, मठों में हो या घरों में हो, वहीं उन्नत होगी, इसमें बिगाड कब होता है, जब स्वार्थ, अहंकार, कामना, यह सब बढ़ते हैं, तो संगठन टूटता है, सब बिगड जाता है, इस संस्था का संस्थापन और यहां का कुशलता जो काम हो रहा है, यह सब अन्य मठ वाले भी आदरस रूप में ले करके काम कर सकते हैं, और ग्रहस्त लोग भी काम कर सकते हैं, नियम एक है, चाहे ग्रहस्तों भी रखते हैं, यहां मठ कहा जाता है, आपका घर कहा जाता है, यहां समाज कहा जाता है, ग्रहस्त का परिवार कहा जाता है, मनुस्यर जगा है, वस्तुहर जगा है, जहां जहां घरों में, मठों में, समाज में, परिवार में, जहां जहां लोग हैं, वो अगर निशकाम और निर्मान हैं, और संयमी हैं, तो वहां उन्नत होगी, संयम घटेगा, निशकामता निर्मानता घटेगी, बढ़ेगे और सब बिगाड हो गया तो जब बाती आती है कि भक्तों का बड़ा उत्साह रहता है तो मैं यही कहता हूं भक्तों का उत्साह तब तक रहेगा जब तक तुम लोग जैसे चल लेओ ऐसे चलोगे भक्तों का उत्साह तभी तुटेगा जब तुम लोग गड़वड होगे यह निर्देश सर्त है एक बड़े मठ के संत आए एक बार तो कहें साहिब यहां तो आसपास के कालोनी वालों में बड़ी सरद्दा है अपने अपने घरों में सब भक्तों संतुक टिका लेते हैं और ह कोई खड़ा भी नहीं होता है तो मैंने कखा भाई तो जो सादुत की परकिरिया है वो खतम हो गई इसलिए ऐसा है वहां सादुत की परकिरया अपरी आ जाए तो फिर होने लग जाएगी है आत्मी दोस्त को लिए बैठा नहीं रहता है जहां गरवड़ियां है सादुता सुरू हो जाए वहीं फिट्टिक हो जाएगा और जहां बड़ी सादुता है आंकार काम ना आ जाए बहुत जल्दी बिगड़ जाएगा सब कुछ हमारे कर्मों का फल हुआ करता है तो यहां की उर्नति और प्रगति और सकारात्मक काम इस सब की मूल में सादुतों ब्रह्मचारियों का सैयम आपसी निष्ठा, स्रद्धा और समर्पन भाव, सेवा भाव है और फिर उससे प्रभावित होकर के आप लोग भी सब सेवा में लगे रहते हैं जीवन का फल क्या है यह जीवन जो हमें मिला हुआ है रेंग रेंग करके, खाखा करके सो सो करके, रेंग रेंग करके मर जाना जनम लेखे, थोड़ा बढ़ा हुए पढ़े लिके, नोकरी किए ब्यापार किये, खेती किये, कहीं कुछ किये, कमाये, खाये बाल बच्चे पैदा किये, हर शोक माने, हाने लाग में पचे, बुड़े हुए, रोगी हुए, मर गए इतने के लिए जीवन है, इतने के लिए जीवन नहीं खाना पड़ता है इसलिए करना पड़ता है और दूसरे लोगों द्वारा मेरे जीवन में सायोग होता है इसलिए दूसरों की सेवा करनी होते है गरस्त हैं उनके बालबच्चे भी होते हैं उनको भी निवाना पड़ता है ये सब संसारी धंधा है जीवन का लक्ष क्या है जीवन का लक्ष निर्धारित नहीं करना है स्ववाविक निर्धारित है प्राकृतिक ढंग से कोई जीव दुख नहीं चाहता है दुखी न होना ये प्राकृतिक ढंग से जीवन का उद्देश है और ये हमारे बिलकुल अधिकार में है दुखी न होना बुढ़ा न होना हमारे अधिकार में नहीं है अगर जीवन है तो बुढ़ा होगा मेरे लिए कितने भाव कहते हैं साहब 20 वरस के पहले मिला था वो ऐसा स्वास्त आपका नहीं रहा मैंने कहा हाँ आपका स्वास्त जरूर है 18 वरस के लड़के हो 20 वरस के पहले जब आप मिले थे अब 20 वरस बीद गया तो इस तरीर वो इसे कैसे रहेगा और इसको स्वास्त में जोड़ना गलत है स्वास्त अलग चीज है और परिवर्तन अलग चीज है नौजवान हो और रोग हो तो स्वास्त कहा है चिकना चिकना देखता है लेकिन अस्वस्त है और बुड़ा स्वरीर हो कोई रोग न हो तो इसको अस्वस्त हम कैसे कर सकते हैं तो मैं कहता है भाई आभी तक है सरीर तो बुड़ा है 73 बरस ये चल ला है इस सरीर का तो अब बुड़ा कब हो गया तो अब ये सरीर जवान जैसे कैसे रहेगा लेकिन स्वास्त अच्छा है कोई रोग नहीं है कोई तकलीफ नहीं है जो आवश्यक गत्विदी है सब संपन्ध होती रहती है चलने फिरने में काम दंदा करने में अभी कोई कठिंता नहीं ज्यादा तरस्रम चलने में मैं आखता हूं कभी कभी 10-15 किलोमेटर चल देता हूं और ठकता नहीं हूं 10-15 किलोमेटर चलने पर भी ठकता नहीं हूं अब इससे दिक और क्या चाहिए लेकिन ये और खांगेगा घटेगा इस उमर में तो कब घट जा एकदम कुछ टिकना नहीं तो उसकी क्या चिंता करना है अईसे काम तो जो करना था हो गया अब ये फादिल हो रहा है ये जल्दी छुड़ जा अच्छा है तो स्वास्त को दुबले सरीर से जोड़ते हैं लोग इस पर मांस लदा होता तब कहते हाँ स्वास्त है चाहे हाईब्रेट परसर होता सुगर होता हाट की विमारी होती लेकिन ये थुल्थुल रहता चर्भी रहती तब कहते हाँ साहाँ को बड़ बढ़ियां स्वास्त है ये सब कुछ नहीं है लेकिन काया खड़-खड़ है मांस ज्यादा नहीं है तो कहते हैं दुबले होगे साहब आप तो बहुत दुबले होगे तो किसी सी कहता हूँ कि मैं अब मरनेक तैयारी कर रहा हूँ और सचमुच में मरनेक तैयारी तो हाई है, साधू का मरनेक तैयारी है ये कपड़ा गुरु ने क्यों पहनाया है कफन और आरबंद लंगोटी को आरबंद कहते हैं और कफन अचले को ये मृत का चिन है मोहमाया से मंडित मन मृत से भैभीत होता है लेकिन मोहमाया निवर्त होने पर मृत का आमंत्रन होता ऐ मृत्वा मैं तेरा स्वागत करता हूँ सद्गुरु मिले तो ग्यान मिला और मन का शोक मिट गया मृत मिले ये देह का चकर भी खतम हो मृत तो नुकसान दे नहीं है मृत केवल सरीर को समाप्त कर देती है और सरीर का समाप्त होना मेरा नुकसान उसमें कुछ भी नहीं है मेरा नुकसान है तो मेरे मन में मौह हो क्रोद हो, काम हो, लोग हो दोईस हो, इरशा हो तो मेरा नुकसान है ये सब नहो तो मृतु से क्या नक्सान है मृतु के पहे अपने मन को सब तरफ से छुड़ा लेना चाहिए यहां किसका क्या है कल देखो कभीर विजार गूज़ तीन विद्वान बोल चुके थे चोते विद्वान बोल ले थे पानी आ गया गश्ट तो सब को हुआ होगा हम लोग भी पीछे कमरे बिल गए फिर जब पानी थमा तो अपने कक्ष में गए कई लोग वाँ इकटे थे विद्वान लोग भी बैठे थे कुछ लोग खेद भी प्रगट करने लगे मैंने कहा कभी दुखी नहो ना ये ग्यान है पानी बरसा अच्छा हुआ है मैं तो चाहता था और बरस है क्योंकि किसानों को पानी की जरूरति से में बहुत चाहता है लेकिन जितना बरसा बरसा उसमें अपना कोई बस तो है नहीं पानी बरसता है प्राकृतिक संजोग से कोई इशर भगवान पानी नहीं बरसाता है आदमी तो भावुक है हर चीज को इशर पर ठोक देता है पता नहीं भगवान क्यों नाखुस से पानी नहीं बरस रहा है भगवान नाखुस क्यों हो गए? कोई भगवान भवानी पानी नहीं बरसाते है जड़ प्रकृत के संजोग से पानी वरस्ता है और नहीं भी वरस्ता है दुख से रहीत रहना हमारे जीवन का उद्देश है हमारा मन क्या चाहता है दुखी नो और इसी को आप कह सकते हैं सदेव आनन्दित रहना सदा आनन्द सदा आनंदित रहना और दुखी न रहना एक ही बात है और ये होगा मन के मुह मिटने पर मन जितना निर्मोह होगा उतना हमारा दुख मिटेगा मुह बनाए रहे हैं कोई लाब नहीं होगा सेवा करो बाल बच्चों की सेवा करो परिवार की सेवा करो दूसरे की सेवा करो सेवा करो मुह से कोई फादा नहीं मुह से नुकसान है अगर आप मुह करेंगे तो अच्छी सेवा नहीं होगी जहाँ आप चिपके रहेंगे सेवा के नाम पर उसके साथ भी अन्याय करेंगे और जहां घ्रणा होगी उसका नुक्सान करेंगे मोह होगा तो बैर होगा जरूर राग होगा तो दोईश जरूर होगा जिसके मन में मोह नहीं उसके मन में बैर नहीं राग नहीं दोईश नहीं चित निर्मल है निर्मल चित में दुख का अभाव होता है दुखी न होना जीवन का उद्देश है कैसे दुखी न हो परिकवार के लोग गलत है वोई निंदा करते हैं हमारी बुराई करते हैं कट काते हैं सहयोग नहीं रखते हैं धन कम है सरीर में रोग है सरीर कमजोर है दुसरे लोग भी अडंगी डालते हैं कम बेश ये बाते सब के सामने रहते हैं लेकिन इनको ही जीतना है इन दुन्दों को जीतना ही भक्त ग्यान वैराग का फल है भक्त ग्यान वैराग का समवेत स्वरूब आध्यात्मिक साधना है भक्ती जहां से हमें ग्यान का प्रकास और पवित्र रहनी की प्रणा मिले है वो हमारा उपास से है वो उपास सद्गुरू और संद है ग्यान है स्वरूब का निजरूब का ग्यान अपने आपको पहचानना परमात्मा ब्रम खुदागाड जितने शब्द का प्रयोग किया जाए पारमार्थिक शब्दों का सबकी चरितार्थता आत्मा में आत्मा ही परमात्मा ये बात अपनी अपनी जगा पर हर जगा कही गई उपद्रश्टा निकट बैट करके देखने वाला अनुमंता प्रेरक उपद्रश्टांत मन्चाचा भरता भोगता भरता भनपोशन करने वाला भोगता सुदुख भोगने वाला महेश्वर महान इश्वर परमात्मेद परमात्मा इकोन है देहें अस्मिन पुर्श परह अस्मिन देहें इस देह में रहने वाला जो परपुरुष है परपुरुष पर नाम उपर पुरुष नाम आत्मा पुरुष में दो पद है पुर और उष पुर नाम आगे उष नाम जलाना आगे आगे जो ग्यान प्रकास जलाता रहा है ओ जीव पुरुष है सदेव आगे आगे ग्यान करता रहता है स्री रूपी पुर में शेन करता, इसलिए भी पुरुस को जाता है लेकिन असली अर्थ पहला वाला है पुर उस्ष, पुर आगे उस जलाना आगे आगे ग्न प्रकास जलाते räहना यह पुरुस का लक्षण है चेतन का लक्षण ज्यान मान रहना यह जो पुरुष है यह जो जीव है यह जो आत्मा है यही परमात्मा यही इश्वर है यही दरश्टा भरता भुबता और परमात्मा है यह गीता में कहा गया गुस्वामी जी सगुल उपासना पर बहुत जोर दी महाराज राम पर खुब जोर दी है लेकिन उन्होंने भी कहा अस पर वो हिर्दे अच्छत अविकारी है जो हिर्दे में अविकारी आत्मतत्त है वही प्रभु है कभिट साहिब की बात तो आप जानते हैं कष्टूरी कुंडल्व से मिर्ग डूढ़े बनमाएं तैसे घट घट राम है दुनिया चानत नाएं काठमांडू में जब पहली बार मैं गया था तीन बार वहां जाना हुआ पहली बार जब गया था उसाद एक क्यासी हो सनुन्नज सेक्यासी तो हाँ हमारे एक संत एक जगह रहते थे तो हाँ एक बैशन संत भी रहते थे उन्होंने कहा भारत से हमारे संत आये हैं वेद विद्या अस्रम में प्रवचन है उनका आप सुनने चलेंगे कही जरूर चलूगा जब दूसरे दिन चलने बात आई तो कहें चलो कहें नहीं चलोगा कहें क्यों नहीं चलोगे कहें आपके संत तो कहेंगे राम हिर्देही में है तो मंदिर में जो हम मूर्ती पधारे इसका क्या होगा वो कहेंगे मिरे गा कि नावी कस्तुरी मिरे डूटत वनमा है तो सब लोग हसने लगए तो वैशनों भी जानते है कि कबीर साहब का राम हिर्दे निवासी अब वैशनों संतों से भी मेरा संपर्ख हुआ इस बात में वैशनों वेदानति वो सबसे संपर्ख होता रहता है तो एक बार एक वैशनों संत मिलने आए तो मैंने कहा आप किसके उपासक कहे राम के मैंने कहा मैं भी राम का उपासक हूँ तो हसने लगे मेरी हुम्र के थे मैंने कहा आप महराज राम के शरीर को राम मानते हैं कि आत्मा को तब तो गंभीर हो गए तब सोच करके कहे नहीं आत्मा को राम मानते तो मैंने का वो ही मैं मानता हूँ अगर कहो शरीर को मानता हूँ तो शरीर छुटे तो राम जी का पता नहीं कितना दिन होगे अगर का कन भी नहीं मिलेगा लेकिन आत्मा सब घट में रम रहा है सब घट मेरा साइण सुनी सेज न कोई बलिहारी ते घट की जाघट परगट होए परगट होने मतलब है आत्म साक्षात कार कर लेना मुह जब मिट जाता है तब आत्म का अनुभो होता है हमारा मन दुनिया में लगा है इसलिए आत्मराम में नहीं लगा है जब दुनिया से लोटे तो आत्मा राम में लगे दुनिया का काम न किया जाए इसी बात नहीं है काम किया जाए दुनिया का काम करणी है मननी नहीं है मननी आत्मा राम है भजन और उपासना आत्मा का राम आत्मा राम का होना चाहिए भजन उपासना भी से वाशनक नहीं होना चाहिए बाल बच्चे पतनी भाई पिता पती पुत्र गुरु शिश जितना भी संबंध गिरस्त विरक्त में प्राणियों का है सब एक दूसरी की सेवा करें सायोग करें ये सब ठीक है लेकिन जो निरंतर असमरणी है मननी है जिसमें रमना चाहिए वो आत्मा है निज सरूप है जो चाहो निजतत्त को शब्द ही ले उपरक निजतत्त आत्मतत इसको पहचानना चाहिए मैं कौन हूँ और मेरा क्या है किवल दो बात पर सोचें तो धीरे धीरे मोह कटेगा मैं कहने वाला जड़ नहीं है चेतन है मैं चेतन हूँ आत्मा हूँ मेरा क्या है मेरा कुछ नहीं है शरीर भी एक दिन चुट जाएगा तो शरीर कहा मेरा हुआ है जब शरीर मेरा नहीं तो और बस्तु कौनसी मेरी है मेरा कुछ नहीं ये भाव अगर निरंतर बना रहा है तो मौ कटता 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 जाएगा लेकिन इसपर लोग ध्यान नहीं देते जमानी है, स्वास्त है नहीं जमान है तो भी स्वास्त है, धन दौलत है नहीं धन दवलत के खाने पीने की चीज़ है जो भी है जो प्राप्त है आद्वी उसी में उलजा रहता और सत माने रहता है मालूम होता ऐसे सब रहेगा समझ नहीं पाता है ऐसे सब कैसे रहेगा आज से साथ वर्ष के पूर्व वाली बात नहीं रही पचास चालिस तीस बीस पंदरा वर्ष पूर्व वाली बात नहीं रही कल वाली बात आज नहीं रही सुबह वाली बात अभी नहीं रही अभी अभी देखो मिटिंग हुई मिटिंग नहीं रही सब चीज तो जलबुन्द के समान खोती चली जाती है क्या आपके पास रहता है कुछ सच नहीं है सब कुछ परिवर्तन सील है इस्तिर नहीं है अपने रूप में तो सच है मूल दरब्ब सच है उनके कार्ज पदार्थ कार्ज काल में सच है लेकिन बदल लए है जब विखर जाएंगे तो जूटे हो जाएंगे लेकिन मूल रूप में रहेंगे गुरा नाम परमम रूपम ना दरिश्ट पत्म मरिक्चत ये तो दरिश्ट पत्म प्राप्तम तनमायो सुतचकम ये कपिल जी महाराज का मंत्र माना जाता है सांख दर्सन के प्रणेता कपिल जी व्यास ने अपने योग दर्सन के भास में इसको उद्रिद किया है और वहीं से मैंने अपने भास में उद्रिद किया है गुणा नाम परमम रूपम नद्रिश्पत मिर्क्षत पदार्थों का सूख्ष न सुरूप आँख से नहीं दिखाई देता है ये तो द्रिश्ट पत्म प्राप्तम तनमायो सुतचकम और जो आँखों से दिखाई देता है वो माया में तुच्च है जो दिखाई देता है वो रहने वाला नहीं है जो रहने वाला है वो दिखाई नहीं देता है अब आप सोचिए जहां हम मोह कर रहे हैं वो दिखाई देने मोह कर रहे हैं कितना धोके में हैं हम जिसमें मोह करते हैं वो दिखता हैं उसे मोह करते हैं और रहने वाला नहीं, कहाई कवीरते उबरे, जाहिन मोह समाए, जिसके मन में मोह नहीं समाता उबरता है, और मोह कब नहीं समाएगा, मन सायर, मन सालहर, बूड़े, बहुत अचेत, कहाई कवीरते बाचिहें, जाके हिर्दे विवेक, जब हिर्दे में विवेक होगा, सत इस्थित का सदे उभान होगा, तब मोह नहीं होगा, मृत सब की है, सब सरीरधारियों की मृत है, सब जानते हैं, लेकिन याद कितने समय तक रखते हैं, याद नहीं रखते हैं, जब कोई मर जाता है, तब याद होता है, इसे मैं भी मर जा होगा है जब कहीं ग्यान की बाद सुने तब थोड़ा ख्यालाया कोई ग्यान की पुस्तक पढ़े तो ख्यालाया बस बाकी भूला रहता है साल साल हो जाता है अदमी का भाव पूर्वक अपनी मृत्त की आद नहीं होती है कैसे मोह मिटेगा जब रोज अकेले में आप बैठे चिंतन करें आत्म चिंतन करें अध्येन करें ध्यान करें तब ये ग्यान जागर्थ होगा बिवेक प्रखर होगा तब ये ध्यान में रहा करेगा कि मौत सरीर का निश्चित है सब कुछ विखरना निश्चित है सब छुटना निश्चित है अई जितना ताजा तमाना विच मन का कलेश नहीं है, यही कल्यान, जीवन का ही उद्देश है, लेकिन यो प्राप्त कैसे होगा इसका मार्ग भक्ति है, प्रथम सत्संग है बिवेकवान, रहनी संपन, बोधवान, संतों से जुड़ए उनकी सेवा करें, भक्ती करें, उनसे पूछें, समझें, बोधवाप्त करें अब अभ्यास करें और जीवन भर जुड़े रहें भक्ति आरंब हैं मद्ध हैं आखीर हैं अंत तक भक्ति है भक्त जो छोड़ देगा उसकी विरक्ति भी नश्ठ हो जाएगे ग्यान भी नश्ठ हो जाएगा काने सुन्ने ग्यान मुहसे रह जाएगा रहनी नहीं समर्पण की जरूरत है, तो भक्त मार्ग में चलें, और भक्त के आगे फिर ज्ञान और वैराग यह दोनों को अपनाएं, ज्ञान आत्म का है और वैराग विसियों का मोह त्यागने का है, वही वैराग का सुरूप है, वैराग कोई घर छोड़ देना और कपड़े बदलने न आई हैं किम्त मन का मु Eugene छोड़ना है जो घर छोड़ दिये हैं उनको ही वैराक चाहिए और जो ग्रहस्ती में है उनको ही वैराक चाहिए विरक्त वे सधारी ही संसार छोड़ेंगे और ग्रहस्त लोग यहीं बने रहाएंगे वे सरीर नहीं छोड़ेंगे ऐसी बात नहीं सरीर सब को छोड़ना है इसलिए साधू गिरहस्त दोनों को अपने मन में वैराक की भाव लानी चाहिए संसार नस्सर है छुटने वाला है सब कुछ मिटने वाला है ये दृष्ट जितनी वरी रहेगी मन निर्मल रहेगा और मन निर्मल रहेगा तो तकलीफ नहीं रहेगी दुख नहीं रहेगा दुख से मन मुब्त रहना कल्यान है मोक्ष है जीवन का परमुदेश है और ये तभी संभव है जब भक्त ग्यान बैराक के पत पर चलेंगे जहां से हमें ये प्रिणा मिलती है वो ये संद्गुरु है उन से जुड़ेंगे सद्गन पढ़ेंगे साधना करेंगे सेवा करेंगे चित्शुद्ध होगा तो जो ग्यान प्राप्त होगा वो ठहरेगा अगर सेवा भाव नहीं तो ग्यान ठारेग नहीं पानी सर्वत्र बरस्ता है टिकता कहा है जहां गहराई है और उंचे पर बरस्ता तो है उस समें तो वहाँ भी पानी दिखाई देता है लेकिन बह जाता है जब तक हिर्दय में भक्ति की गहराई नहीं होगी सरद्धा और समर्पन की गहराई नहीं होगी तब तक ग्यान नहीं ठीकेगा जानने का ग्यान ठीकेगा भाशन कर देंगे बोल देंगे मिश्रेशन कर देंगे रहनी नहीं आएगे भक्त की बिना रहनी होई नहीं सकती है इसलिए भक्त पर्थम है और ग्यान वैराग के पत पर कोई चलता और भक्ती चुट गई तो फिर ग्यान वैराग दोनों उड़ जाएंगे गिरस्ति की भक्ती उड़ जाएगी तो उसका ग्यान उड़ जाएगा उसके मन में जो कुछ अनासक्त की भावना वह भी खतम हो जाएगे और साधू के मन से भक्ती उड़ गई तो उसके भी ग्यान वैराग खतम हो जाएगे इसलिए भक्त पक्ष कभी छोड़ना नहीं सद्गुर कवीर की ये साखी बहुत प्रशद्द है सरगुण की कर सेवा निर्गुण का कर ग्यान सरगुण निर्गुण से परे तहां हमारा ध्यान सगुण भगवान की सेवा ये प्राणी सगुण भगवान है प्राणी मात्र को सगुण भगवान मान करके सब के साथ सुन्दर वरताओ ये सगुन की उपासना है और उसमें संद गुरू विशेश रूप में निर्गुना आत्मा है जो भीतर है अपने उसका ग्यान आखे खुलें तो जहां तक दिखाई देता है जितने प्राणी दिखाई देते हैं सब भगवान भगवती ये समझ करके सब के साथ सुन्दर वरताओ आखे बंद करें अंतरतम में जाएं तो ग्यान जोती है वो निर्गुन तत्व है उसका अनवो करें बिवेग करें कि मैं शुद्ध चैतना आत्मा हूँ लेकिन ध्याने दोनों से परे है ध्यान है चित्वरत्ति का निरोध हो जाना शानत हो जाना तो वहां सेवा संभो नहीं है तो आत्म ज्यान का अनुचिंतन भी संभो नहीं है मैं सुद्ध आत्मा हूँ चैतन हूँ यह उपी नहीं सोचा जा सकता है वह मूण विश्राम है इसले साहव कहते है सगुण निरुगुण से परे ध्यान है सगुण बाहर है निरुगुण भीतर है और सगुण निरुगुण से परे तब अवस्था आती है जब बाहर भीतर की भावना खतम हो जाती ना बाहर इंद्री गोचर का ब्यावार है ना भीतर मन का ब्यवहार है मन इंद्रियों का ब्यवहार बाहरी है मन का ब्यवहार भीतरी इंद्री मन जब दोनों शांत हो गए तो बाहर भीतर दोनों से उपर उठ करके सगुण निर्गुण से परे अवस्था आ गई उस समय न सेवा संभो है न ग्यान संभो है ग्यान से भी परेपहुच जाना है जहां पर पूर्ण समाधी हो जाती ही वहां ग्यान नहीं रहता है ग्यान की जरूरत नहीं ग्यान का फल हो गया ग्यान का फल हो गया समाधी, शान, इस्थिर्ता तो वहाँ ग्यान की भी आवश्यक्ता नहीं ग्यान सुरूप आत्मा स्वयम है ही ये पूरी उचाई है ये सब बातों को समझें ग्रंतों में बहुत बिवर्ण दे दिया गया है अब आपको क्योल परिस्रम करना है पढ़ने गुनने का लिखा गया छापा गया प्रचार हो रहा है खूब फैल रहा है आप अभी देखे कि मीटिंग में बताए इस वरस का पुस्तकों का प्रकाशन बिक्री कितनी हुई 11-12 लाख रूपे की पुस्तके बिक जाती हैं ये बिलकुल कमिसन काटने पर बताते हैं तो ये ज्ञान की पुस्तके इतनी ठोस पुस्तके हैं अग इतने मात्रा में पुस्तके फैलती हैं तो लोग चाहते हैं तब फैलती हैं आप भी इसको रखाएं और पढ़ाएं और मनन करें तब ज्ञान ता जा रहेगा संदजन इतना मेहनत करके काम करते हैं आपको तो कुछ पैसा दे करके रख लेना हो पढ़ना अब पढ़ें को नहीं के नहीं तू कैसे काम देगा स्वाध्याय से जो मेरा लाब हुआ है मैं जानता हूं बच्पन से मेरी यही रूच रही जब मैं दस बरस बारा बरस का रहा होगा तब भी मैं वेद पढ़ता था अब वेद क्या समझ सकता था लेकिन वेद पढ़ने लगता था सास्त पढ़ता था अखबार तो पढ़ते था घूर पर पढ़ा हुआ परचा मिल जा तो उसको भी पढ़ लेता था पढ़ने की इसी प्रविर्थ थी और वो आध्यात्मिक साधना वाले ग्रंथों में मन लगा जब हमें पार्खी संत मिले और सद्गुरू मिले हमारे स्री रामसुरुस साहिब स्री रामसुरुस साहिब तो ये संत सब साल में कहीं एक दो बार तीन बार मिलते थे बस एक दो दिन के लिए और ग्रंत ही आधार रहता था और ग्रंतों से बोध हुआ और साधना में प्रगत्य हुई इसलिए जहां कोई है साधू गिरहस्त स्वाध्याय में मन दे भक्ती और निष्टा और समर्पन भाव में मन दे साधना में मन दे अगर हम अपना उद्धार चाहते हैं तो हमें कोई गिरा नहीं सकता है अपने मन के मैल को धोने में हम सरवथा सोतंत्र हैं किसी व्यक्त और वस्त उपर अधिकार करने में हम सोतंत्र नहीं है अपने माने हुए शरीर के परिवर्तन को नहीं रोक सकते हैं लेकिन एक बात में हम सुतंद्र हैं अपने मन को हर समय निर्मल निश्काम निर्मान रख सकते हैं और इसी में कल लाण है लेकिन ये काम बनने वाला नहीं है बिना भक्ति के अगर आप विवेकवान संतों से गुर्जन से न जुड़ेंगे स्वाध्या साधना से न जुड़ेंगे तो ये वक्तब भी सुन करके थमा वक्तब भी करके होने वाला नहीं है अगर दुख की निवर्त चाहते हैं तो इस पथ में लगना होगा मैंने आप से कहा था कि हमारे जीवन का जो उद्देश है वो निर्धारित नहीं करना है प्रकृत द्वारा निर्धारित है प्राणी मातर दुख नहीं चाहता है अन्य प्राणियों को तो कोई आधार नहीं है ग्यान का मन सुकवाधार है हम लोग मनुष है हम लोग दुख नहीं चाहते है तो हमें ऐसा काम करना चाहिए कि दुखों से पूर्ण मुक्त मिले दुखों से पूर्ण मुक्त मिलेगी आत्म ग्यान से और निर्मोहता से और इसका आधार संद गुरू है उनकी भक्ति में लगने से और उनके साथ अनुगमन करने से यह दसा आएगी आप लोग कर रहे हैं लेकिन इसको जो जितना ही बढ़ाएगा उतना जल्दी लाब होगा धीले ढाले मन से करेंगे बहुत देल लगेगी और अगर तेज ढंक से करेंगे जल्दी सफलता होगी दिल्ली जाए यहां से हवाई जाज में कुछ मेंटम पहुँचेंगे ट्रेंस से जाएं घंटो लगेंगे पैदल जाएं कई दिन लगेंगे इसलिए कल्यान का काम करने में निद्रत नहीं होना चाहिए और सरीर का कोई ठिकाना नहीं आज काल दिन कैक में अस्तिर नाई सरीर कहाएं कवीर कसराखियो काचे बासन नेर माली आवत देखे कलिया करी पुकार फूली फूली चुन गई काल हमारी बार हम जानी ये खाएंगे बहुत जिमी बहु माल जयों का त्यों ही रह गया पकर ले गया काल कवीर साहिब ने वैराख पर बहुत कहा है उनकी बानी वैराख से भरी हुई तो वैराख करत लोग यही मान लेते घर छोड़ दे कपड़ा बदल ले ऐसे तो अनेक लोग कल लेते हैं जो ठीक ठाक नहीं रहता है जो छोड़ें वो ठीक से छोड़े पक्का साधू होना चाहिए साहिब ने कहा लेकिन पक्का होई के खेल कच्चा सरसो पेरी के खरी भया न तेल तो हो तो पक्का हो नहीं तो घर में रह करके वैराख करें जहां हम रहें समझें यह धरमशाला है जितने प्राणी पदार्थ परिस्थितियों का संगम है नित्य इस्तिर नहीं है ऐसा विवेग जिसके मन में है वो इस्तिरी हो पुरुस हो गिरस्त हो विरक्त हो सबके मन में वैराग रहे है सबका मन निर्मो रह सकता है आत्म ज्यान और निर्मोहता से ही दुखों की अत्यन्त निविर्त्य होगी और इसके लिए भक्ती आधार है आप लोगों के प्रत्सुभ कामना करते हुए मैं अपनी बाणी को विराम देता हूँ